सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। यूपी TET, TET सभी के लिहाज से जो मेले हैं, चाहे वो भारत के हों चाहे उत्तर प्रदेश के हों, सभी जो है इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे भारत के अंतर्गत जो उत्तर प्रदेश है उसके सभी मेले, जो कि हमारा यूपी TET के लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वो टॉपिक है। तो जितने भी उत्तर प्रदेश से मेले सभी जो हम इसमें कवर करेंगे। भारत के मेले हम अलग से बात करेंगे, उसमें जो जो इंपॉर्टेंट है हम उसको अलग से देखेंगे। आज हम उत्तर प्रदेश के सभी मेले देखेंगे। इसके अलावा पर्यावरण का हमने पांचवा पार्ट इससे पहले वाले वीडियो में देखा था, अगर वो नहीं देखा है आपने, साइड में आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश के कुल मेले। तो कुल मेले की जो संख्या है वो 2250 मेले हैं। यहाँ पर लगभग आगे लगा है तो एक्यूरेट नहीं है, लगभग जो है टोटल उत्तर प्रदेश में 2250 मेले हैं, परंतु उनमें से केवल कुछ खास ही होते हैं जिसको आपको पढ़ना होता है। सर्वाधिक मेलों की संख्या की बात करें तो मथुरा में जो है वो 86 मेले हैं। सर्वाधिक यदि आपसे डायरेक्ट पूछ लिया जाए तो 86 मेले जो है वो मथुरा में है, परंतु यदि पूछा जाए सबसे कम मेले तो सबसे कम मेले जो है वो पीलीभीत में है। तो टोटल मेले लगभग 2250 सर्वाधिक मथुरा में है और सबसे कम जो है वो पीलीभीत में है। तो बात करें उत्तर प्रदेश के मेलों की, तो सबसे पहला है हमारा प्रयागराज में जो लगता है कुंभ मेला। कुंभ मेला जो है एक्चुअल में चार जगह लगता है, हरिद्वार, उज्जैन, नासिक और प्रयाग। हरिद्वार, उज्जैन और नासिक जो है ये सभी हमारे उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में आते हैं, जो कि हमारे उत्तर प्रदेश के भाग नहीं है। परंतु कुंभ मेला जो कि प्रयागराज में लगता है, इलाहाबाद में, वो हमारे उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है, इसीलिए इन चारों को मैंने साथ में लिख दिया है। तो ध्यान रखिएगा, कुंभ मेला जो है हरिद्वार में, उज्जैन में, नासिक में और प्रयागराज में लगता है। जिन पर जो बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाता है वो इस प्रकार पूछा जाता है कि इनमें से या छः वर्ष के अंतराल पर या अर्ध कुंभ मेला जो है वो कहाँ लगता है, तो वो जो है वो प्रयागराज में लगता है, ध्यान में रखिएगा। और बाकी सभी जो है वो प्रति बारहवें वर्ष जो है वो आयोजित होते हैं, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक में। बात करते हैं अगले मेले की, और इसके साथ साथ एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा, माघ का मेला या कुंभ का मेला ये अलग-अलग हैं। माघ मेला अलग है, माघ मेला जो है प्रयाग का माघ मेला अलग होता है, और एक मेला और आप आगे पढ़ेंगे जिसे जो है वो उत्तर काशी का मेला कहा जाता है या उत्तर काशी का माघ मेला कहा जाता है, वो भी वहाँ पर आपको माघ ही वर्ड देखने को मिलेगा। तो दोनों जगह आप माघ वर्ड देख के कंफ्यूज ना होइएगा। जो उत्तराखंड में माघ मेला है उसे उत्तरकाशी का माघ मेला कहते हैं, और जो उत्तर प्रदेश में है उसे जो है वो प्रयाग का माघ मेला कहते हैं। बात करें अगले मेले की, तो नौचंदी मेला जो है वो मनाया जाता है मेरठ में।
खिचड़ी मेला की बात करें तो वो जो है वो गोरखपुर में मनाया जाता है। अगला मेला है हमारा कैलाश मेला और उसके साथ साथ बटेश्वर मेला। बटेश्वर मेला जो है ये एक पशु मेला है। ये दोनों ही मेले जो है वो आगरा में मनाए जाते हैं। इसके साथ साथ ये जो है वो प्रतिवर्ष आयोजित होते हैं। अगला है हमारा कतकी मेला। कतकी मेला जो है वो बिठूर में मनाया जाता है। अगला है उत्तरायणी मेला। उत्तरायणी मेला जो है वो बरेली में मनाया जाता है। बरेली में जो है वो उत्तरायणी मेला मनाया जाता है। उत्तर प्रदेश के जो सर्वप्रमुख रूप से पूछे जाते हैं केवल और केवल हम उनकी ही यहाँ पर बात कर रहे हैं। अगला है हमारा दादरी मेला। दादरी मेला जो है वो बलिया में मनाया जाता है। दादरी मेला बलिया में मनाया जाता है। अगला है हमारा शहीद मेला। शहीद मेला की बात करें तो शहीदों की याद में सबसे लंबी अवधि तक चलने वाला जो मेला है यही शहीद मेला है, जो कि मैनपुरी में जो है वो मनाया जाता है। और जो इसकी अवधि है इस मेले की वो जो है वो 19 दिन की अवधि है। डायरेक्ट आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि शहीदों की याद में सबसे लंबी अवधि तक जो चलने वाला मेला है वो कहाँ स्थित है, तो मैनपुरी में। और मैनपुरी कहाँ जाएगा? हमारा यूपी यानी कि उत्तर प्रदेश में। अगला है हमारा रामनगरिया मेला। रामनगरिया मेला जो है वो फर्रुखाबाद में मनाया जाता है। फर्रुखाबाद में हमारा रामनगरिया मेला। अगला है हमारा सैफई महोत्सव। सैफई महोत्सव जो यूपी के मुख्यमंत्री हैं उनसे रिलेटेड आपने काफ़ी बार सुना भी होगा, तो ये जो है वो इटावा में मनाया जाता है। अगला है हमारा श्रावण, लठमार होली और जन्माष्टमी, ये सभी मेले के ही उदाहरण हैं। ये जो है वो मथुरा में मनाए जाते हैं। इसके अलावा ज़्यादा डिटेल में आपका ऑप्शन में दिया हो तो नंदगांव के निकट बरसाना जो कि मथुरा में आता है वहीं मनाया जाता है। अगला है देवा शरीफ मेला, काफ़ी बार पूछा जाता है, ये जो है वो बाराबंकी में मनाया जाता है। अगला है हमारा ढाई घाट का मेला। ढाई घाट का जो मेला है वो शाहजहांपुर में मनाया जाता है। इसको थोड़ा सा आप कनेक्ट करके भी याद रख सकते हैं कि ढाई दिन मुझे लग जाते हैं यहाँ से शाहजहाँपुर जाने के लिए। इस टाइप से आप कनेक्ट करके खुद की ट्रिक बनाइए जिससे कि आपको हमेशा के लिए जो है वो याद रह सके। बात करते हैं अगले की। अगला है हमारा देवपाटन मेला जो कि बलरामपुर नगर में जो है वो मनाया जाता है। बलरामपुर ये है हमारा जो है एक नगर है, देवपाटन मेला। अगला है हमारा गोविंद साहब मेला जो कि अंबेडकर नगर में मनाया जाता है। अंबेडकर नगर में गोविंद साहब मेला मनाया जाता है। जैसे कि अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर थे, यहाँ पर गोविंद वल्लभ पंत, दो नाम ऐसे हैं आप याद रख सकते हैं, इनकी आपस में दोस्ती थी तो उनसे आप याद रख सकते हैं। अगला है हमारा ध्रुपद मेला। ये हमारा जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा जाता है। ध्रुपद मेला की बात करें तो ये जो है वो वृंदावन और वाराणसी में मनाया जाता है। अब इसको याद कैसे रख सकते हैं, यहाँ पर पद वर्ड लिखा है जो कि रैंक को जो है वो दर्शाता है। और रैंक हमारी क्या आती है, 1 2 3 4। तो उस 1 2 3 4 में देखिए वृंदावन में 1 आ रहा है, तो रैंक से आप इस 1 को कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। और वृंदावन भी हमारा वाह से ही स्टार्ट है, दूसरा वाराणसी भी हमारा वाह से स्टार्ट है, तो इन दोनों को भी आप आपस में कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। अगला और लास्ट हमारा मेला है शाकंभरी देवी मेला, जो कि सहारनपुर में स्थित है। शाकंभरी देवी मेला जो है इसको याद कैसे रखेंगे, इसके स्टार्टिंग में देखिए साग आ रहा है। साग सब्जी आप जो खाते हैं वो कहीं ना कहीं आपको जो है वो सहारा प्रदान करता है। साग सब्जी जो है आपको सहारा प्रदान करता है, उससे आप याद रख सकते हैं सहारनपुर। तो इस टाइप से आप अपनी खुद की ट्रिक भी बना सकते हैं या जो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ उसके आधार पर भी याद रख सकते हैं। तो जितने भी उत्तर प्रदेश के हमारे इंपॉर्टेंट मेले थे सभी के हमने बात कर ली। आपसे केवल इतनी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इसी प्रकार हम सभी भारत के मेले के भी एक वीडियो में बात कर लेंगे। ये सभी आपके कोर्स में है, UPTET के कोर्स में, तो एक ना एक प्रश्न इनसे बनने की चांसेस हो सकती हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।